नमस्कार जी मैं मन्जू ये ब्राय फिलम का प्लांट देख रहे हैं आप इसके जो धेरों प्लांट्स आप त्यार कर सकते हैं तो ये छोड़ छोड़े पोट में भी लग जाता है और बहुत ही खुबसूरत लगते हैं ज्यादा केर भी नहीं करनी पड़ती तो ये देखी ध तो थोड़ी चोड़ी जगे हैं वहां भी आप इने ग्रो कर सकते हैं तो ये दिखे रूट्स के साथ बस ऐसे लगा दीजिए जहां एक पत्ते के इसके निकाल के टुकड़े करके चोड़ चोड़े वह आप लगा सकते हैं उससे भी धिरों प्लांट्स इसके ब्राय फिलम क त्यार हो जाएंगे तो बहुत ही खुसूरत ये लगता है और जैदा कोई खास के और नहीं करने पड़ती नॉर्मल मिट्टी में किसी भी तरह के मिट्टी में लगा सकते हैं बस थोड़ी सी खाद डाल दीजिए और जैसके मिट्टी बनाना मैं से खाते हूं एक पार्ट आ ñヅपर पाणY नहीं लगा सकते हैं अच के न वाइस्चर ले लेता है, हवा में आजकल जैसे नमी बनी हुई है, तो गर्मियों में थोड़ी छायदार जगे में रखे नहीं, तो इनकी पतियों का रंग जो है वो पीला हो जाता है, तो हरोज पानी देने की जुरूरत नहीं है, बस मोसम देख लें, जैसे मोसम होता है, बह यह अच्छे से चलता है, तो यही सब के रहे है, यह सब इनको ऐसे निकाल के, ऐसे, इसका एक प्लांट बने गा तो यह झाली दिखी, जोड़ छोड़ ठीवरों प्लांट इनके, यह तियार कर सकते है, ऐसे तियार कर सकते हैं, तो इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया,